हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए बना रहे हैं गेहूँ के आटे से बहुत ही tasty nasta. तो ये हमने एक बाउल ले लिया और एक कप हमने इसमें गेहूँ का आटा ले लिया है। उसके बाद हमने दो चम्मच इसमें सूजी डालेंगे, तो सूजी ये बारीक वाली है। उसके बाद हम थोड़ा सा इसमें नमक डालेंगे, तो नमक ज़्यादा नहीं डालेंगे, बिल्कुल हल्का सा ही डालेंगे। तो ऐसे करके इसे बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे। तो बहुत ही जल्दी बन जाता है ये नाश्ता और एकदम करारा और बहुत ही tasty लगता है। तो एक बार ट्राई कीजिएगा। उसके बाद मिक्स करने के बाद हम दो चम्मच आटा अलग रख लेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच रिफाइंड ऑयल। तो जो भी ऑयल आप खाते हो वही आप डालिएगा, नहीं तो आप घी भी डाल सकते हैं इसमें। उसके बाद डालने, ये तेल डालने के बाद हम अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे करके ताकि तेल और सूजी जो भी है वो सारा अच्छे से मिक्स हो जाए। और उसके बाद हम थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें डाल लेंगे और ऐसे करके और एक सॉफ्ट सा डो लगा लेंगे। तो डो ज़्यादा हार्ड भी नहीं लगाएंगे और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं लगाएंगे। तो जैसे हम पूरी का डो बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही डो बनाएंगे। तो ये आप देखिए, ये डो बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। तो इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे रख देते हैं और आगे की तैयारी करते हैं। तो दो उबले हुए आलू हमने लिए हैं, तो हम कांटा ले लेंगे और इसको आलू को मैश कर लेंगे। तो अच्छे से मैश करेंगे ताकि इसमें कोई गुठली ना रहे। तो इस तरीके से और बिल्कुल बारीक कर लेंगे इसको। आप चाहे तो इसे ग्रेट भी कर सकते हैं। तो ऐसे करके और बढ़िया सा इसे मैश कर लेते हैं। तो ये सारे आलू को हमने बढ़िया सा मैश कर लिया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, दो से तीन इसमें हरी मिर्ची डाल देंगे और एक प्याज को हमने बारीक कट कर लिया था उसे डाल देंगे। उसके बाद नमक डाल लेंगे स्वाद के अनुसार। तो नमक हमने आटे में भी डाल रखा है इसलिए थोड़ा कम ही रखेंगे। आधी छोटी चम्मच इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाल लेंगे और आधी चम्मच चाट मसाला डाल देंगे। तो चाट मसाले में भी नमक होता है इसलिए नमक को कम ही रखेंगे। और आधी छोटी चम्मच से थोड़ा कम है जीरा पाउडर डाल लेंगे, थोड़ा सा काली मिर्ची का पाउडर डाल लेंगे और थोड़ा सा गरम मसाला डाल लेंगे। तो ये थोड़े सी आधी चम्मच से कम ही है। उसके बाद थोड़ा सा हरा धनिया की पत्तियां डाल देंगे बारीक काट के और उसके बाद इसे मिक्स कर लेंगे। तो मसाले आपको जो भी पसंद हो, जो भी आपके पास हो, उससे भी आप इसे बना सकते हैं नाश्ते को। तो ऐसे करके और इसे बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे।
तो आप हाथ से भी इसे मिक्स करेंगे तो बढ़िया सा मिक्स हो जाएगा। तो ये मिक्स हो गया, इसे साइड में रख लेंगे। और जो दो चम्मच आटा हमने बचाया था उसे हम इसमें डाल देंगे। और एक चम्मच इसमें मैदा डाल रहे हैं क्योंकि वो कम है। थोड़ा सा अजवाइन इसमें डाल देंगे। उसके बाद हम आधी चम्मच चिली फ्लेक्स इसमें डाल रहे हैं और आधी चम्मच हम कलौंजी डाल रहे हैं, तो दिखने में भी एकदम बढ़िया लगेगा नाश्ता। तो आधी चम्मच हम इसमें सफ़ेद वाले तिल डाल रहे हैं। तो जो भी चीज़ें आपको पसंद ना हो वो आप स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया की पत्तियाँ डाल लेंगे और उसके बाद इसे बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे ऐसे करके चम्मच से, ताकि जो भी चीज़ें हमने डाली हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो हम इसमें नमक नहीं डाल रहे हैं क्योंकि नमक हम पहले ही आलू में भी डाल चुके हैं, आटे में भी, तो इसमें बिल्कुल भी हम नमक नहीं डालेंगे। और इसको अच्छे से थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए घोल बना लेंगे बढ़िया सा। गुठलियाँ ना रहे इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी डालेंगे। तो ऐसे ही चम्मच से मसलते हुए और बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे। तो ये आप देखिए पतला सा घोल बन के तैयार हो गया है। उसके बाद हम इसे साइड में रख लेंगे और जो आटा हमने रखा हुआ था उसे हम ले लेते हैं और थोड़ा सा मसल लेंगे इसको ऐसे करके, ताकि ये बढ़िया सा सॉफ्ट सा हो जाए। इसमें हमने सूजी भी डाल रखी है तो सूजी भी बढ़िया सी फूल जाएगी, इसलिए इसे रेस्ट पे रखना भी ज़रूरी है। तो इसको थोड़ा मसल के सॉफ्ट बना लिया है। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, एक चकला ले लेंगे और इसे लोई को हम चकले में रख लेंगे और इसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे। उसके बाद इसे बेल लेंगे, तो ज़्यादा मोटा भी नहीं रखेंगे, तो थोड़ा बड़ा सा बेलेंगे तो ये एकदम पतला हो जाएगा। सही सा, ज़्यादा पतला भी नहीं चाहिए और ज़्यादा मोटा भी नहीं, मीडियम साइज़ की। उसके बाद हम एक चाकू ले लेंगे और इसे कट कर लेंगे ऐसे इसकी किनारियों किनारियों को चारों तरफ से। तो ये आप देखिए चारों तरफ से चारों किनारियों को कट कर लिया है। तो उसके बाद ये साइड का जो आटा है इसे हम हटा लेंगे और इसको फिर से हम जो रोटी बना लेंगे, मतलब ऐसे ही बना लेंगे फिर से। तो उसके बाद हम फिर से इसे चार पीस में कर लेंगे ऐसे करके। तो ये चार पीस कर लिए। उसके बाद हमने जो आलू का मसाला बनाया था उसको थोड़ा-थोड़ा ले लेंगे और इसको ऐसे करके इसमें रख देंगे। तो ऐसे थोड़ा दबाते हुए, ताकि ये जब हम इसे बनाएंगे तो निकले ना। और इसके साइड साइड में थोड़ा सा पानी हम लगा लेंगे ताकि इसे बंद करने में दिक्कत ना हो। ये जब हम तेल में डालेंगे तो खुलेगा नहीं। तो इसको ऐसे ऐसे थोड़ा थोड़ा पानी किनारियों पे लगाते हुए और इसे बंद कर लेंगे। ये उठा लेंगे एक एक पीस करके।
तो ऐसे करके हाथों में उठाते हुए और इसे दबाते हुए बढ़िया सी करके और इसे सारी साइड से बंद कर लेंगे। तो ये आप देखिए बिल्कुल बढ़िया सा चिपक जाएगा अगर पानी लगाएंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा डिज़ाइन दे देंगे। तो चाकू ले लेंगे और इसे थोड़ा थोड़ा दूरी पे ऐसे करके कट कर लेंगे। तो ये आप देखिए बढ़िया सा बन के तैयार हो गया है। तो ऐसे ही बना लेंगे हम सारे। तो ये इतना अच्छा सा डिज़ाइन आ गया इसमें। तो ये बना के हमने तैयार कर दिए। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे साइड में कर लेंगे और जो घोल हमने बनाया था उसको थोड़ा मिक्स कर लेंगे और उसके बाद एक एक पीस उठा के इसमें डाल लेंगे और इसको ऐसे करके कोटिंग कर लेंगे। तो ऐसे ही करते हुए, और आप चाहे तो इसे हाथ से भी उठा सकते हैं, तो हम हाथ से ही डालेंगे इसको। तो चलते हैं गैस की तरफ। तो इधर हमने तेल गरम करने रख दिया था, तो एक एक पीस करके डाल देते हैं जितने भी आएंगे। तो ये डाल दिए हमने एक ही बार में और उसके बाद इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा गरम तेल हम डाल लेंगे ताकि ये ऊपर से भी साथ के साथ ही सिक सिकती रहेंगी। तो ऐसे ही करके और थोड़ा थोड़ा इसमें तेल डालते रहेंगे और गैस को हम मीडियम पे ही रखेंगे, ना ज़्यादा लो करेंगे और ना ज़्यादा हाई करेंगे। तो लो फ्लेम पे ही हम इसको बढ़िया सा करारा से सेकेंगे। अब हम इसे पलट लेते हैं। तो ये आप देखिए एक साइड से बढ़िया सा कलर आ गया है, तो सबको पलट लेते हैं। तो कभी भी आपको समोसा, कचौरी, पकौड़ी खाने का मन करे तो आप इस नाश्ते को घर पे ही बना सकते हैं। और सबसे बढ़िया है कि ये गेहूं के आटे से बना हुआ है, मैदे से नहीं है। तो ऐसे ही करके पलट लेते हैं। तो अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आ रही हो हमारी ये recipe तो आप प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो फिर से हम इसे पलट लेते हैं। तो ये आप देखिए ऐसे ही दो तीन बार पलटेंगे तो ये एकदम से बढ़िया से करारे से हो जाएंगे, क्योंकि इसमें सूजी भी है तो एकदम करारे से बनेंगे। तो ये आप देखिए देखने में ही कितने अच्छे लग रहे हैं ये। तो ये हमने एकदम करारे से सेक लिया है इसको। तो ऐसे आप निकाल लेंगे इसको, थोड़ा सा साइड में रोक लेंगे, जो भी तेल होगा तो वो कढ़ाई में चला जाएगा और ऐसे ही निकाल लेते हैं। तो ये आप देखिए पूरा नाश्ता हमारा बनके तैयार हो गया है। तो अगर video थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा और आप हमारी video कहाँ से देख रहे हैं तो वो ज़रूर बताइएगा। इसे सॉस, चटनी या फिर आप चाय के साथ खा सकते हैं, बहुत ही tasty लगता है। Thank you.